परोना महामारी के खिलाब देश की जो लड़ाई चल लई है आदने प्रधान मंत्री जी के मार्क दरसन ने इस सदी के सबसे बड़ी महामारी से पुरा देश और पुरी दुनिया जूज रही है भारत ने फर्स्ट वेब का मुकाबला पुरी मजबूती के साथ किया और सेकंड वेब परतमान में हम सब के सामने चुनौती देते वे खड़ी है देश के अंदर सबसे बड़ी आबादी का राज्ची होने के नाते उत्तर पुरी मजबूती से इस लड़ाई को लड़ रहा है फर्स्ट वेब में आदने प्रधान मंत्री जी ने कुछ मंत्र देए थे परोना से लड़ने के लिए कि टिपल ट्री पर हमें ध्यान देना पड़ेगा ट्रेस ट्रेस टेस्ट एंट्री और लियन एग्रेसिब पैंकेंड के माध्यम से हम इस लड़ाई को बहुत मुझबूती के साथ आगे बढ़ा सकते हैं फर्स्ट वेब में यासंका ब्यक्त की थी पिसे सक्जों ने कि उत्तर प्रदेस में एक्टिव केस एक लाग से जादा जाएंगे और उत्तर प्रदेस ने एक्टिव केस सड़सड हजार पर नियंतित कई थी और फर्स्ट वेब में जो यहां पर प्रति दिन आने वाले जो मैक्सिमम केस थी और साथ हजार दोसों तक पहुँचे थे लिए महराष्ट के अंदर दिल्ली के अंदर जब पॉस्टिविटी बहुत ज्यादा बढ़ गई तो दुनिया के विससग्यों ने देश के भी विससग्यों ने आसंका व्यक्ति की कि महराष्ट और दिल्ली के कि इस्तिती दे उत्तर प्रदेश तो आबादी का सबसे बड़ा राज्य है इसकी क्या इस्तिती होगी और मुने आसंका ब्रक्ति की थी कि 25 अप्रेल से लेकर के 10-15 माई के बीच में एक लाग केस प्रति दिन उत्तर प्रदेश में आएंगे हमारी पूरी टीम ने, सासन ने, प्रसासन ने, चन्द प्रतिनितियों ने, हमारे घल्त वरकर्स ने, करोना वारियर्स ने, स्वेम सेवी संगठनों ने आप सभी मिनों मिलकर के, जो एक रिजड दिया है, इसमें उत्तर प्रदेश के अंदर एक दिन में सबसे दिक पॉजिटिव केस आने वाले जो तिथी थी, वह थी 24 अप्रेल, जिसमें 38,055 केस आये थे हमारे यहां जो सरवाधिक एक्टिव केस जिस्तिति को पॉचे थे, वह 30 अप्रेल थी, जब 3,10,000 एक्टिव केस उत्तर प्रदेश में थे और आज जब हम 16 माई में हैं, 16 माई को 24 गंटे में जो पॉजिटिव केस आये हैं, वह आये हैं 10,600 और एक्टिव केस वह घट करके अब आये हैं 1,63,000 तक यानि हम लोगों ने पिछले 15 दिनों के अंदर एक्टिव केस, 1,47,000 से अधिक एक्टिव केस उत्तर प्रदेश के अंदर कम हुए हैं ट्रेस, टेस्ट एंड टेस्ट ट्रीट की इस मंत्र को अपना करके हम लोगों ने इसी कारिक्टरम को आगे बढ़ा करकी इस दोर यानि प्रदेश देश के अंदर सरवाधिक टेस्ट करने वाला राज्य है आज साड़े चार करोड टेस्ट कर उत्तर प्रदेश अपना पूरा कर चुका है और ये एग्रिसिव कैंपेंड इस दिसा में उत्तर प्रदेश के द्वारा प्रदेश चल लई है पहला कोरोणा पॉजटी जो यूपी में आया था तब हमारे पास टेस्ट की सुठ़ा नहीं थी आज धाई से तीन लाग टेस्ट प्रतिज़न हम लोग कर सकते हैं हमारे पास बेट्स नहीं थे हमने फर्स्ट वेब में L1 फैसलिटी के बेट की आउसकता थी एक लाग सोला हजार तक असे पहुचाया था L2, L3 की 23,000 तक हमने बेट्स पहुचाये थे लेकिन सेकंड वेब में L1 फैसलिटी के बेट की आउसकता नहीं थी L2, L3 की फेसलिटी क्या हो सकता पड़ी तो हम आज 80,000 तक महुचा चुके हैं फर्स्ट वेब में ऑक्सिजन कितनी आउ सकता नहीं थी लेकिन सेकंड वेब में ऑक्सिजन की आपूर्ती कई गुना जावाब बढ़ी लोगों ने डिमांड की आउक्सिजन की दिश से पहली बार देश के अंदर आउक्सिजन एक्सप्रेस भारत सरकार के सवयोग से चले इयर फोर्स के जहाजों के मात्यम से आउक्सिजन के टेंकर भेजे जाते थे वहाँ से टेन के मात्यम से मंगाए जाते थे और आज हम लोगोंने हर जन्पत में सरपलस ओक्षिजन तक उपलब्द कराने में इस दोरान हम लोग सफल रहे हैं लेकिन फ्यूचर की आउसिक्ता को ध्यान में रख कर ओक्षिजन आत्मनिरभ़ता की दिस्से अकेले मेरट मंदल के अंदर 35 नए ऑक्षिजन प्लांट लगाने की कारवाई वरतमान में चल लए है और जिसमें अकेले मेरट जन्पत में 10 ऑक्षिजन प्लांट वरतमान में जिन पर या तो कारे प्रारम हो चुका है या जिन पे कारे होने जा रहा है जिससे आने वाले समय में यहां के medical colleges, hospital और CSC में ज्यादा तरको हम लोग oxygen की दिश से आत्मनिर्भर कर सकेंगे और बाहर से oxygen लाने की आउसिक्ता नहीं पड़ेगे तो oxygen concentrator भी हर एक जन्तपत को इस दोरान उपलब्द कराए गए है एक आसंका जो ब्यक्त की जा रही है वहाँ दो तीन चीजों को लेकर एक गाओं में infection की दिश से उत्तरप्रदेश ने दो मई से ही इसके बारे में advisory जारी कर दी जिसमें निगरानी समितियां screening का कारे कर रही है हर लक्षण युक्त और संदिक दुब्यक्त को medical के टुपलब्द करा रही है उनकी सुची ICCC के साथ दे करके फिर ICCC से rapid response तीम वहाँ जाकर के इंडिजन टेस्ट करती है उन्हें मरीज के लक्षण के अनसार hospitalized करना, quarantine center में रखना या home isolation में रखना इन सब पर कारे हो रहा है और एक aggressive campaign वरतमान में पुरे प्रदेश के अंदर 97,000 राज़स्ट काओं के दिश्टे लेकर के राज़सरकार ने लिया है और ये अभ्यान हमारी 60,000 से अधिक जो निगरानी समीतियां बनाई हैं जिसमें 8 से लेकर के 10 सबस्ते हर निगरानी समीति में हैं और 12,000 नगरी च्छेत्रों में ये निगरानी समीतियां वरतमान में कारे कर रही हैं इसके मात्यम से हम लोग ग्रामिड छित्र में भी करोना के संक्रमण से बचाओ के अभ्यान प्रारंब कर रहे हैं युद अस्तर पर इस कारे योजना को आगे बढ़ाने का कारे किया जा रहा है इसके साथ ही पोस्ट कॉविड पेसेंड भी हमारे सामने आ रहे हैं ब्लैक फंगस से जड़े हुए कुछ माम ले आये हैं कली राच्चे सरकार ने ब्लैक फंगस के लिए प्रदेश के अंदर एक क्रैसिस मैनिस्मेंट गुरूप हम लोगों ने बनाया है जिसमें प्रदेश और देश के चिकित साव इसे सक्यों को रखा गया है ये सभी गुरूप इन सभी मुद्दों पर चर्चा करता है कैसे हम इसको फेस कर सकते हैं थर्ड वेब में हमें क्या करना है ब्लैक फंगस के लिए हमारी क्या रणिती होनी चाहिए कल उत्तरप्रदेश ने इसकी एडवाईजरी पूरे जन्पदों में जारी कर दी है इसकी लाइन आप ट्रीट्मेंट क्या होगी क्या सावधानी बरतनी चाहिए किसी भी पेसेंट के बारे में जो हाई रिस्क काटेगरी पहले से पहले वेब में कहा जा रहा था जन्पद में बनाने की कारवाई की के निर्देश दे गए हैं कि इसके साथ ही वैक्सिनेशन के कारिक्रम पागे बढ़ाने और थर्डवेब को रोकने के लिए भी राजसरकार ने अपनी ब्यापक रणने की बनाई है 45 से उपर के लोगों को भारसरकार मुप्त में वैक्सिन उपलब्द करवा रही है और मुप्त में वैक्सिन उपलब्द करवाने की सकारवाई के साथ प्रदेश में अब तक हम लोगों ने डेड़ करोड लोगों को वैक्सिन हम दे चुके है अठारा प्लस में मंद मेरत जो कमिस्नरी है इसमें पचास हजार यूथ को अब तक वैक्सीन दिया जा चुका है वैक्सीनेशन का एक कारिकरम हम लोगों ने फेजवाईज अठारा प्लस के लिए फेजवाईज प्रारंब किया है पहले नौजनपद जो सरवाधिक एक्टिब केसेज जहांते थे पॉस्टिविटी जादा थी उन पे किया फिर सभी नगर निगमों में हमने इसको लगू किया अब सभी नगर निगमों के साथ ही हर कमिस्नरी मुख्याले पर भी हम लोग कल से 23 जनपदों में अठारा प्लस का वैक्सिनेशन का कारिकर्म प्रारम्ब होने जारा है युद दस्तर पर इस कारिक्टर्म को आगे बढ़ाने के साथ ही प्रदेश सरकार ने एक ब्यापक रणनीती बनाई है जो कि करोना कर्फियों को एक सप्ता के लिए आगे बनाने का कारे हुआ है इस दोरान राच्च सरकार ने उन सभी लोगों को पंद्रों करोड लोगों को जो पात्र ग्रहस्ती के अंतोदे के काड़ धारक हैं लेबर कलास के लोग हैं जर्रोत मंद हैं ऐसे लगभग 15 करोड लोगों को मुप्त में राच्च उपलब्द कराने की तीन मेहने में तीन मेहने का मुप्त में राच्च उपलब्द कराने के कारे को आगे बढ़ाया है ये रासन प्रधानमंत्री गरीब कल्यान पैकेज के अत्रिक तो होगा प्रधानमंत्री गरीब कल्यान पैकेज में एक यूनिट में पाच किलो खात्यान निसुल को प्लब्द कराये जा रहा है उसके अत्रिक तो ये खात्यान उसके अत्रिक तो होगा इसके लाबा इस्टीट वेंडर, रिक्सा चालक, ए रिक्सा चालक, जितने भी लेवर संगटित और संगटि छेतर के जितने भी लेवर हैं, हमारे नाविक हैं, पुली हैं, पलेदार हैं, मोची हैं, नाई हैं, धोबी हैं, इन सभी लोगों को भी जो प्रति दिन कमाते थे और उससे अपने परिवार की आजीविका चलाते थे उनको भरन पोशन भत्ता भी देने की विवास्ता राज्य सरकार ने कल से प्रारम कल इसको स्विक्रत दी है और हर एक जन्पद में हम लोगों ने इसके व्यापक योजना बना करके इसको लागू करने का कारे किया है थार्ड वेब को रोकने के लिए भी अभी से कारियोजना हमारी प्रारम हो चुकी है सच्चता, सेनिटाइजेशन, फोगिंग, हाई रिस्क काटे करीब को अवरनेस के लिए जागरू करना और अवरनेस के व्यापक कारिक्रम को आगे बढ़ाना पॉब्लिक एटर सिस्टम के मात्यम से लगाता लोगों में अवरनेस के कारिक्रम को आगे बढ़ाने की कारवाई चल लई है और एक जन्पद में, मेडिकल कॉलेजेज में, इस्टिक हास्पिटल में हम लोगों ने एक व्यवस्तपा की है कि वहाँ पेडियाटिक का आईशियू का निर्माण अभी से प्रारम हो जाए उत्तरप्रदेश के पास इनसे प्लाइटिस से लड़ने का अनुभाव है हम लोगों ने इसकी व्यापक कारिय उसना पहले से बनाई है इनसे प्लाइटिस में मौत की आंकड़ों को हम पिचानबे फीस्दी कम करने में सफल हुए है और इस समय हम लोगों ने उसी तर्ज पर ठाड़ वेड को भेश करने के लिए भी अपने एक व्यापक रणनीति को आगे बढ़ाने का कारे किया है हमारी जो प्रदेश के अंदर विशेशक्यों की समिती है और निरंतर इस पर कारे कर रही है भारत सरकार के मारतरसन में भारत सरकार के सयोग से हम इसको भी नियंतित करने में सफल होंगे मेरी आप सबसे भी अपील होगी कि इस महामारी से लड़ने में एक बहुत बड़ा और मीडिया का बहुत बड़ा रोल हो सकता है पपलिक अवेर्नेस में हाइ-risk के कैटेगरी से जोड़ेवे लोग जो पहले पहले फस्ट वेम्स से ही कहा जा रहा है कि first wave के समय कि high risk category के लोग बाहर न निकले जिने blood pressure है, जिने सूकर है, जो cancer के रोगी है, जो hard के पेसेंट है या kidney के पेसेंट हैं वे घर से बाहर न निकले, घर में भी mask लगा करके चले गर्वती महलाएं हैं, साड़ साल से उपर के लोग हैं, दस साल से नीचे के बच्चे हैं, community के लोग हैं इस लोग घर के पाहर न निकले, सेस अन्य लोगों को निकलना ही हो तो mask लगा करके चले mask और दो गच्च की दूरी का पालन करें किसी वस्तो को छू रहे हैं तो सेनिटाइजर से हाथ साप कर ले, या साबुन पानी से साप करें, हाथ साप करें इन सभी नियमों के बारे में अगर पब्लिक को हम अवैर कर सकें, जागरूप कर सकें तो एक बहुत बड़ा कार्य जो है, करोना को रोकने की दिस्से और उसके चेन के संक्रमन की चेन को ब्रेक करने में हम लोग काफी हथ तक सफल हो सकते हैं, देश की करोना के खलाब इस लड़ाई में आपके माध्यम से भी सभी लोग जागरूप हो सकेंगे इस अपील के साथ, आप सब को बहुत धन्यवात झाल